तो नए साल से टीम इंडिया हमें पूरी तरीके से नए अवतार में दिखाई देगी और नए कप्तान हार्दिक पांड्या की अगुवाई में टीम इंडिया पूरी तरीके से बदली हुई T20 squad के साथ मैदान पर उतरने वाली है, क्योंकि विराट कोहली, रोहित शर्मा के साथ KL Rahul, Bhuvneshwar Kumar, Ravichandran Ashwin, Dinesh Karthik और ऋषभ पंत की भी T20 team से छुट्टी कर दी गई है। वहीं वनडे टीम में भी हमें कई बड़े बदलाव देखने को मिले हैं, कुछ खिलाड़ी वापस आए हैं, वहीं रविंद्र जडेजा जैसे खिलाड़ी अभी भी अनअवेलेबल बताए जा रहे हैं। लेकिन T20 format में जहां कुछ एक्सपेक्टेड फैसले थे, जैसे विराट कोहली, रोहित शर्मा, इवन KL Rahul, Ashwin, Bhuvneshwar जैसे खिलाड़ियों का ड्रॉप हो जाना एक्सपेक्टेड बताया जा रहा था, क्योंकि अब आप एक युवा टीम के साथ 2024 के T20 world cup की तैयारी करोगे। वहीं ऋषभ पंत और रवि बिश्नोई जैसे खिलाड़ियों को भी T20 format में जगह ना मिलना बहुत ज्यादा शॉकिंग है। अगर सबसे पहले टीम इंडिया की T20 squad देखें तो बल्लेबाजों से शुरू करते हैं। यहां पर सूर्य कुमार यादव जो कि T20 team के वाइस कैप्टन भी हैं, उनके अलावा शुभमन गिल, ऋतुराज गायकवाड़, ईशान किशन, संजू सैमसन और राहुल त्रिपाठी टीम इंडिया के बल्लेबाज हैं। वहीं ऑलराउंडर्स में कप्तान हार्दिक पांड्या के साथ दीपक हुडा, वॉशिंगटन सुंदर और अक्षर पटेल को इस टीम में जगह मिली है। और गेंदबाजों में उमरान मलिक, अर्शदीप सिंह, मुकेश कुमार, हर्षल पटेल और shivam mavi को इस टीम में चुना गया है। वहीं युजवेंद्र चहल बतौर स्पिनर हैं, यानी कि इस टीम में डोमेस्टिक खिलाड़ियों को भी काफी ज्यादा रिवॉर्ड किया गया है, जो कि अच्छी डोमेस्टिक परफॉर्मेंसेस थी। और shivam mavi जिनको कोलकाता नाइट राइडर्स ने अपनी IPL team से रिलीज कर दिया था, उसके बाद वो 6 करोड़ की रकम में गुजरात टाइटंस की टीम में शामिल हुए थे, उनको अनएक्सपेक्टेडली इस इंडियन टीम में जगह मिल गई है। अगर आप समझ रहे होंगे कि मैं यहां पर क्या कहना चाह रहा हूं। उसके अलावा बंगाल के मुकेश कुमार को भी इस टीम में चुना गया है। अनफॉर्चुनेटली इस टीम में आपको यश दयाल नहीं दिखाई देंगे, इस टीम में अभी दीपक चाहर नहीं है, शार्दुल ठाकुर नहीं है, तो थोड़ी बदली बदली बॉलिंग यूनिट ये दिखाई दे रही है। मैं थोड़ा सरप्राइज हूं T20 squad में आपने अभी भी युजवेंद्र चहल के साथ परसिस्ट किया है, क्योंकि आप उनको वर्ल्ड कप में भी नहीं खिला रहे थे। और उसके अलावा आपके पास रवि बिश्नोई का एक अच्छा ऑप्शन था, जो कि मैं कई बार इस चैनल पर एक्सप्लेन कर चुका हूं, is a lot lot better bowler than Yuzvendra Chahal, तो उनको T20 format में आप रख सकते थे, लेकिन शायद यहां पर कप्तान हार्दिक पांड्या की सोच थोड़ी सी अलग है, उनको शायद रवि बिश्नोई के ऊपर युजवेंद्र चहल पसंद है। वहीं अक्षर पटेल और वॉशिंगटन सुंदर बतौर ऑलराउंडर हैं। श्रेयस अय्यर को इस टीम में जगह नहीं मिली है T20 squad में, जो कि अच्छा है, क्योंकि अगर आपने KL Rahul को अब T20 के लीग से हटा दिया है और वनडे में भी अब वो वाइस कप्तान नहीं है, तो श्रेयस अय्यर का टेस्ट में कप्तान बनने का चांस भी आ गया है और आगे जाते हुए वनडे में भी वो लीडरशिप की दावेदारी पेश कर सकते हैं। अब अगर हम वनडे टीम पर निगाह डालें तो यहां पर कप्तान रोहित शर्मा के साथ बल्लेबाजों में विराट कोहली, सूर्य कुमार यादव, श्रेयस अय्यर, KL Rahul, Ishan Kishan और शुभमन गिल को चुना गया है। वहीं ऑलराउंडर्स में हार्दिक पांड्या, अक्षर पटेल और वॉशिंगटन सुंदर हैं। वहीं गेंदबाजों में मोहम्मद सिराज, अर्शदीप सिंह, मोहम्मद शामी, उमरान मलिक, कुलदीप यादव और युजवेंद्र चहल ने ODI team में अपनी जगह बरकरार रखी है। shivam mavi का टीम में सेलेक्ट हो जाना पहले तो इस तरफ इशारा कर रहा है कि जिन बॉलर्स पर आपने पहले इन्वेस्टमेंट किया, जैसे कुलदीप सेन को आप लेकर के आए, दीपक चहर को आप खिलाते थे, शार्दुल ठाकुर से शायद आप T20 format में अब आगे बढ़ गए और सरप्राइजिंगली मोहम्मद सिराज को भी आपने T20 format में सेलेक्ट नहीं किया है। वो वनडे टीम में जरूर टीम इंडिया के साथ हैं। उसके अलावा प्रसिद्ध कृष्णा, मोहसिन खान, ये जो खिलाड़ी थे जो कि लाइनअप में थोड़ा आगे बताए जा रहे थे, shivam mavi जैसे खिलाड़ियों का तो नाम भी नहीं था, इंक्लूडिंग मुकेश कुमार, तो ये थोड़े से आगे बताए जा रहे थे। लेकिन अच्छा है देख करके कि आपने युवा खिलाड़ियों को यहां पर रिवॉर्ड किया है। डोमेस्टिक सीजन जिनका अच्छा किया, मुकेश कुमार जैसे खिलाड़ियों का, उनको भी रिवॉर्ड किया है। और जो खबर निकल करके आई है वो ये थी कि आपने KL Rahul को T20 format से तो ड्रॉप कर ही दिया था, वनडे में भी संजू सैमसन और शायद KL Rahul के बीच में थोड़े सा मैनेजमेंट कंफ्यूज थे, लेकिन वहां पर कप्तान रोहित शर्मा है तो उन्होंने KL Rahul को प्रेफर किया। और यहां पर T20 format में अब आप KL Rahul से आगे बढ़ गए हो, तो आपके पास शुभमन गिल हैं, राहुल त्रिपाठी हैं, आपके पास ईशान किशन है, तो ये तीन टॉप ऑर्डर के खिलाड़ी आपके पास मौजूद हैं। ऋतुराज गायकवाड़ भी हैं। सरप्राइजिंगली पृथ्वी शॉ को, वैसे अब सरप्राइजिंग क्या, उनको तो टीम मैनेजमेंट सेलेक्ट नहीं कर रही है, तो पृथ्वी शॉ को देखना होगा किस तरीके से वो आगे जाते हुए टीम में आते हैं। बट एट the moment पूरी तरीके से वनडे और T20 team में कॉन्ट्रास्टिंग टीम्स हमें दिखाई दे रही हैं। अब देखना यह है कि भविष्य में इसके टीम की परफॉर्मेंस और टीम जो जेलअप करके खेलती है, किस तरीके से इकट्ठे खेलती है, उस पर कितना असर पड़ता है। Because जब आप सेपरेट कप्तान के साथ जाते हो, सेपरेट सोच के साथ जाते हो, कभी वो अच्छा जाता है, कभी बुरा जाता है। तो टीम इंडिया की इस पूरी स्क्वाड पर आपका क्या ओपिनियन है? Make sure to write it in the comment section down below कि आपके हिसाब से क्या सीनियर खिलाड़ियों को ड्रॉप कर देना इंक्लूडिंग ऋषभ पंत सही फैसला है, या फिर ऋषभ पंत की कम से कम वनडे स्क्वाड में जगह बनती थी। वैसे खबर यह है कि T20 format में उनको ड्रॉप किया गया है और चूंकि उनको थोड़ा सा घुटने के रिहेबिलिटेशन की जरूरत थी तो वनडे से भी उनको रेस्ट दे दिया गया है। लेकिन शायद जब न्यूजीलैंड के खिलाफ सीरीज शुरू होगी तो ऋषभ पंत उसका हिस्सा होंगे। तो इस पूरे स्क्वाड पर आपका जो भी ओपिनियन हो कमेंट बॉक्स में लिख करके जरूर बताइएगा। I hope video आपको एंटरटेनिंग और इंफॉर्मेटिव लगी होगी। अगर ऐसा है then make sure to click on the subscribe button, press the bell notification, become part of the family, because IPL 2023 की मजेदार कवरेज के साथ साथ इंटरनेशनल क्रिकेट पर भी हमारी बारीक नजर है, खास करके टीम इंडिया के इस नए सफर पर। तो उसका पूरा एनालिसिस आपको इस चैनल पर ऐसे ही देखने को मिलता रहेगा। हर मैच का प्रीव्यू, रिव्यू, एनालिसिस सब कुछ आपको देखने को मिलेगा। So you have to stay tuned for everything that is coming your way and I will see you soon in the next video.